शावन के महीने में फौजदारी बावा बासुखी नाथ के जियोत्रिलिंग के दर्सन मात्र से ही कावरिया उखुदर्द भुलकर भाव विहोर हो जाते हैं सावन के महीने में भगवान सीप पर जलारपन करने की काफी पुरानी परंपरा रही है खास कर सावन में सोंबार के दिन भगवान सीप पर जलारपन करना काफी सुबह और जल्धी मनोकामना पूरी होने वाला दिन माना जाता है दुमका की बासुकीनाथ मंदिर में कावरियों का सैला पर्थम सोंबारी के दिन उमर पड़ा अरगा के माध्यम से भक्त बावा बासुकीनाथ को जलारपन कर रहे थे पूरा बासुकीनाथ मंदिर मानो शिब मैं हो गया अहले शुबा मंदिर कापट खुलते ही कावरियों की लंबी कतार लग गई धीरे धीरे कावरियों की कतार बढ़ती चली गई पूरा मंदिर परिशर केसरिया मै हो गया उहें बावाबास की नात का जला विशेक करने के लिए कावरियों का हुजूम उमडपड़ा महिला पुरुष और बच्चे सभी जला विशेक करने को उत्सुक थे हजारों की तदाद में उमड़ी भेरिड को नियंतरन करने के लिए शुरक्चा के भी तगड़ा इंतिजाम किया गया था सावन में भगवान सी पर जलारपन करने की परंपरा है और कामना लिंग बावाबै नात धाम पर 105 किलो मिटर की कठीन यात्रा कर देश विदेश के सरधालू कंधे पर कावर लेकर आते हैं बावा बैद नाधा पर जलार पर करने के बाद कावरिये फोजदारी बावा यानि बासुकीनाथ के दर्वार में भी हाधरी लगाते हैं। भानता है कि भावा भॉजदारी पर जो भी मन्नगी जाती है वो पूरी होती है इसलिए शावन महां में यहां विशेश महातोग भी हुआ है हुआ है अचे और हुआ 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 है तो कर दो, इसकी भी तुर्ड़ खालब से उच्छे करिया है सब्सक्राइब करें और आके बहुत आनंग दिलता हैं लगता है कि यहां से जाने का दिली नहीं होता है सब्सक्राइब करें लगता है कि यहां की ब्यवस्ता कैसी लगी कोई परिशान है यहां करें जल प्रणा के लुषने बोगते लर्णा के लिए ऑज़न करें हैं जल परिष्सक्राइब लुकवहता इंश। आए बहुत बनिया परिवस्ता से जल चड़ दिया बहुत बचनिया लगा दू के उस्तापあの जो टार दो प्राइब इसक्राइब अल्दित